गुड इवनिंग बच्चो वेरी वेरी गुड इवनिंग तो बच्चो हमने स्टार्ट किया था पार्टनर्शिप हमने अभी पार्टनर्शिप की अकाउंटिंग भली चालू की है नाम इसका भी हमने अकाउंटिंग रखा है लेकिन अभी आप बच्चो पहले इसकी थेरी पढ़ा रहा हूं मैं आपको जो आपने बीएस के अंदर लगभग ऑल्रेडी पढ़ी हुई है बढ़ आप सोच रहा हूंगे सर ये क्यों थेरी क्यों चल रही है क्योंकि बेटा जब तक हमको ये सारी की थारी थेरी समझ में नहीं आएगी तब तक हमको इसकी अकाउंटिंग प्रोभीजन समझ में नहीं आएंगे इसलिए जरूरी है अकाउंटिंग पढ़ने से पहले कुछ थेरी को पढ़ना तो हर एक चेप्टर के अंदर बिटा कुछ थेरिटिकल पार्ट होता है जो हमको डील करना रहता है तो हमेशा ध्यान रखें अकाउंट्स के अंदर कुछ पार्ट्स थेरी होगा जो आपको पढ़ना रहेगा I hope सबको पता है कि थेरी पढ़बल के आप सब बोर हो जाते हो Sir BS के अंदर थेरी पढ़ें, Economics के अंदर थेरी पढ़ें, कहां कहां हम थेरी पढ़ेंगे Accounts में भी आप practical subject में थेरी लिया है, बट बच्चो जरूरी है, जब तक हम थेरी नहीं पढ़ेंगे तब तक हम को Account समझ में नहीं आएगा, इसलिए मेरे को एक बात theoretical बातें revise करना जरूरी होती है इसलिए बटा मैं आपको थोड़ी से थेरी चलूँगा, आज भी चलेगी, कल भी चलेगी, thereafter हमारा accounting part स्टार्ट हो पाएगा ओके, हलो, ओके बच्चो, तो चलें, partnership में सबसे पहला point जो मैंने आप सारे बच्चो को deal किया था पहला point सारे बच्चे बताएंगे, मैंने आपको definitions बताई थी, partnership firm की फासली, quickly, revisions करते हैं, जो हमारा part हो गया था partnership की definition क्या बताई थी, मैंने बोला था, Indian partnership 1932, section 4, define करता है partnership को section 4 क्या बोलता है, partnership is the relation, सारे बच्चे बताओ, क्या मैंने relation का मतलब बता दिया था, बोलो क्या बताए था बिटर रितिक, relation का मतलब, बताओगे क्या very good, relations mean agreement, agreement oral भी हो सकता है, can be oral, can be written form सारे बच्चे बताओ, oral रखा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, return form रखा है, तो उसका मैं क्या बोलते थे, partnership, deed, between two or more person, between two or more person, who have agreed to share the profit of business, मैंने आप से बोला था, कि business होना चाहिए, business के लिए ही partnership हो सकती है, इसलिए मैंने आप से बोला था, एक NPO के अंदर partnership नहीं हो सकती, business कमबर, मतलब मैंने आप समझाया था, business मतलब, कोई भी activity, economic activity, जो profit motor object के साथ हो रही है, clear, जहाँ profit motor object नहीं होगा, वो business नहीं होगा, तो बेटा, definition के अंदर कम से कम दो, और maximum कितने partner हो सकते हैं, सारे बच्चे बताएं, maximum कितने partner हो सकते हैं, 50, सारे बच्चों को याद है कि नहीं, maximum partner 50, और यहाँ पर एक point और मैंने discuss किया था, बताओ बिटा निकीता क्या डिसकस किया था एक और पॉइंट में यां डिसकस किया था 50 के अलाबा बताओ बच्चो Companies Act के अंदर कितने लिखे हुए है Companies Act के अंदर ये नंबर कितने दिये है 100 Partners दिये हैं बिल्कुल Companies Act के अंदर 100 दिये हैं Section कौन सा Section था फटा फट बोलो Companies Act का Section कौन सा मैंने आपसे 464 वेरी गुड बेटा लेकिन रूल जो हमारा Companies Rule 2014 है उसमें ये लिमिट 50 कर दी इसलिए हम 50 की बात करते हैं ये वाली बात हमने डील कर ली थी फिर मैंने बोला था परसन कौन से होना चाहिए जल्दी बताएं परसन कौन होना चाहिए बिटा जो Capable है Contract करने के लिए जो बंदे Contract नहीं कर सकते वो Partner नहीं हो सकते कौन कौन से 5 लोगों को मैंने हटा दिया था फटा-फट बोलो किन लोग कौन लोग Partner नहीं बन सकते Minor नहीं बन सकता Unsound Mind पागल बंदे को मैंने हटा दिया था और Insolvent Persons को हटा दिया था Aliens को हटा दिया था Enemy of Abber Countries को हटा दिया था जिसको जालकाइदा के साथ में आप Partnership नहीं कर सकते इन लोगों को छोड़ करके बाकी सब के साथ में आप Partnership कर सकते हो यहां तक हम पढ़ चुके थे क्या यह सब को clear है बोलो Very good यहां अब हमारा एक important point आता है Minor को ले करके सारे बच्चे बताएं क्या मैं Minor को Partner बना सकता हूँ जल्दी जल्दी बताएंगे बच्चे क्या मैं Minor को Partner बना सकता हूँ Very good बेटा Section 30 हमने यहां डील की थी क्या बताएंगे Minor को लेकर के Section 30 कि Minor को भी Partner बनाया जा सकता है कैसे बनाया जा सकता है तो सबसे पहले तो आपको एक partnership firm बनाना पड़ेगी Partnership firm कौन बनाएंगे जो बेटा capable है contract करने के लिए फ़र हमारे मोटू पतलू दोनों लोग capable हैं दोनों लोग major हैं इनने एक Partnership firm बना लिए अच्छा बताओ Partnership firm बन गई इन दोनोंने मिल करके सोचा चलो बिजनेस करेंगे इनने Partnership firm बना लिए अब बताओ Partnership बन गई फर्म क्या अब Minor को लिया जा सकता है after establishing Partnership firm बिलकुल एक बार Partnership firm बन गई तो फिर आप चाहो तो किसी Minor को अपने बिजनिस में as a partner ले सकते हो आप Minor को as a partner ले सकते हो लेकिन यह Minor जो आएगा यह Cable क्या share करेगा बच्चो जल्ली से बताओ Profit यह किसमें हिस्सा नहीं लेगा जल्ली बताएगे किसमें हिस्सा नहीं करेगा बोलो यह loss bear नहीं करेगा यह बली बात यहाँ पर ध्यान रखने वाली थी तो देखें Section 30 हमारे Minor को लेकर कि क्या बोल रहे है Indian Partnership Act की क्या बोल रहे है it may be noted that the partnership can be formed with a minor partner but sorry minor partner को लेकर कि आप partnership firm नहीं बना सकते हो बोल रहे है it may be noted that no partnership can be formed with a minor partner but after the formation of partnership, partnership firm बनने के बाद minor can be admitted to the benefit, benefit मतब only profit of the partnership with the consent of all the partner of firm as per the provision of Indian Partnership Act 1932 क्या है इस आपको याद रहेगा बच्चो बोलो इस पर बहुत सारे questions पूछे जाते हैं इसलिए ये points सारे बच्चे ध्यान रखेंगे clear अभी मैं आपके MCQ questions निकालूँगा आपकी book के और वो questions मैं आपसे पूछूँँगा तो ये सारे answers मेरे को proper corrected चाहिए clear very good तो चलें आँगे बढ़ा जाए बच्चो तो definition के हम तीन words पर चुके relation relation का मतलब agreement person person कौन से लोग होंगे जो partner बनाएंगे और तीसरा business चोते word की बात करते हैं मेटा sharing of profit sharing of profit definition में एक word आया था sharing of profit मतलब अगर कोई बंदा हमारे business में है लेकिन profit share नहीं कर रहा है तो क्या वो partner नहीं है मैंने किसी बंदे को अपने business में बुला है बुला तुम भी मेरे साथ में business चलाओ बताओ लेकिन उसको profit में share नहीं दूँगा प्रॉफिट में हिस्सा नहीं दूँगा तो क्या वो partner माना जाएगा नहीं माना जाएगा विल्कुल बैरी कुट बिटा निकीता सेंग नो और बताएं बिटा कसिस प्रस्स काश्बी क्या उसको हम partner मानेंगे नहीं नहीं प्रॉफिट में share करना जब्लूरी है प्रॉफिट में हिस्सा मिलना जब्लूरी है उसको बिटा आभी हम डाइप साब partner के बारे में भी discussion करेंगे लेकिन उससे पहले profit में हिस्सा लेना जरूरी है Share on profit होना जरूरी है, इसका मतलब loss share करना जरूरी नहीं है क्या, partner के बीच में loss share नहीं होना चाहिए क्या, इसका मतलब loss share नहीं करेंगे partner क्या, profit ही बाटेंगे बस, तो बिटा definition के अंदर तो केबल profit word लिखा है, अब profit word क्यों लिखा है, उसकी बारे में हम distill में चर्चा करें, तो पहली important बात, जो हमारे partner है, यह हमारे दोनों partner है, यह दोनों partner profit को share करेंगे, profit को share करेंगे, तो यह partner है, profit word क्यों लिखा, क्योंकि बिटा आप बताओ, अभी अभी आप एक definition पढ़के आए, section 30 पढ़के आए, बताओ, अगर हम minor को partner बना लेते हैं, तो बताओ बेटा, वो तो केबल profit ही share करता है, loss तो share करता ही नहीं, बुलो, अगर मैं definition में लिख देता, share of profit and loss, तो इसका मतलब तो यह हो जाता, कि फिर minor partner बन ही नहीं पाता, बास समझ में आ रही की नहीं, बुलो, इसलिए बेटा, definition के अंदर जो word लिखा गया है, there must be sharing a profit, profit share करने का agreement होना चाहिए, not loss share, share loss करने का agreement नहीं होना चाहिए, मतलब, profit share करने का agreement हुआ है, does not necessary means the agreement to the share of loss, loss share करने का agreement होना ज़रूरी नहीं है, profit share करने का agreement होना बहुत important है partnership के लिए, समझ में आया की नहीं, वो इसलिए, क्योंकि हमने पड़ा है, हमारे partnership में जो तीसरा partner आता है, वो cable और cable किस purpose से आता है, जल्ली से बताएंगे, वो cable और cable किस purpose से आता है, बोलें, वो cable profit को share करने आया है, किसको share करने नहीं आया, बोलो, loss share करने नहीं आया, तो भी हम minor को partner बानते हैं, इसलिए बोलते हैं कि आपकी partnership agreement के अंदर, profit share करने का contract होना जरूरी है, loss share करने का contract हो, नहीं हो, चलेगा, clear? अब उसकी बात करते हैं, profit तो share करना जरूरी है, मतलब जो agreement लिखा जाएगा, जो deed लिखी जाएगी, उसमें profit कैसे बाटे जाएगे, ये होना जरूरी है, loss के बारे में discuss करना required नहीं है, लेकिन बचो, अगर loss के बारे में कुछ नहीं लिखा है, तो loss भी profit के ratio में ही बाटे जाएगे, ये बात ध्यान रखना, अगर loss के बारे में deed silent है, तो loss भी कैसे बाटे जाएगे, जैसे profit बाटे जा रहे हैं, लेकिन loss जो है, वो minor partner bear नहीं करेगा, बात समझ में आ गई, बोलो, अभी मैं आपको calculations बताऊँगा, बट इतना सब को clear हुआ कि नहीं, मैं definition की बात कर रहूँ, अभी हमें practical बात नहीं कर रहूँ, practical मैं आपको समझाऊँगा, पट it is important, definition के अंदर के बाल लिखा, share of profit, not share of loss, क्यों नहीं लिखा, क्योंकि वो चाहते हैं कि minor को भी partner बनाया जाए, बात clear हुई कि नहीं, बोलो, इसलिए ये बाली बात यहां लिखे गई है, अब दूसरी important बात, इसका मतलब यह हुआ, कि sir, जो profit, जो profit ले रहा है, जो profit बांट रहा है, क्या उसको हम partner माल लें, जिसको profit मिल रहा है, क्या उसको partner माल लें, मतलब यहां एक important बात हो गई, कि share of loss is not essential element of partnership, मतलब अगर कोई loss कर रहा है, तो वो partner है कि नहीं important नहीं, profit bear करना जरूरी है, profit मिलना जरूरी है partnership के अंदर, clear, बोलो, मतलब कोई loss bear कर रहा है, तो हम बोलने वो partner है, जरूरी नहीं, तो क्या sir, इसका मतलब हो गया, जिसको profit मिलता है, वो सब partner होंगे क्या, जल्ली बताएं सारे बच्चे, जिस बेटा, अराध्या, वेरी गोड, निकीता, सारे बच्चे बोल रहा है, हाँ, लेकिन बच्चो, मैं आपको class 11th में लेके चलता हूँ, class 11th में लेके चलता हूँ, सारे बच्चे बताओ, एक important point यहां एक line लिख हुई है, it may also note it, sharing a profit is a prima facie evidence, यह एक prima facie evidence है partnership के लिए, but not a conclusive evidence लेकिन conclusion नहीं है, ऐसा क्यों, इसके पीछे logic में बोल रहा हूँ, आपने class 11th के अंदर पड़ा था, manager को remuneration देते हैं, manager को commission देते हैं, क्या class 11th में manager को commission दिया, हलो, सारे बच्चों ने बटा manager को commission दिया था, class 11th याद करो, final account याद करो, क्या manager का commission निकालते थे, after charging, before charging करके, it is a part of profit, manager को profit में से हिस्सा देते थे, हलो, बिल्कुल निकिता सेंग, बांकी बच्चे बताओ, क्या profit पर ही calculation करके, उसको हम remuneration देते थे, commission देते थे, बोलो, बिल्कुल सही, तो क्या manager हमारे business का partner था, की employee था, he is a partner, he is an employee, तो इसका मतलब यह हुआ, कि अगर हम किसी को profit में सेर दे भी रहे हैं, तो जरूरी नहीं है, कि वो partner है, इसलिए definition में क्या लेखा है, it is a prima facie evidence, but not a conclusive evidence, conclusive evidence का मतलब यह है, कि मैं किसी को profit में सेर दे रहा हूँ, तो इसका मतलब यह नहीं, कि वो मेरा partner हो गया, मेरा business का honor हो गया, नहीं, वो company का employee भी हो सकता है, क्योंकि कई बार profit share company के employee के साथ में भी किये जाते हैं, समझ में आया की नहीं, भूलो, सारे बच्चे बताओ, अगर एक्जाम में एक question आता है, कि sharing a profit is a evidence, आप partnership, क्या यह है एक evidence है partnership का, तो आप क्या लिखोगी, prima face evidence, not a conclusive evidence, याद रहेगा कि नहीं, logic सबको समझ में आया, क्योंकि manager को भी profit में हिस्सा देते हैं, लेकिन manager not a owner, not a partner, manager is a employee of a company, clear, very very good, तो यह भी एक प्राइमें फेशी evidence हो गया, और दूसरी चीज, loss share करने का agreement हो या ना हो, क्या share करने का agreement होना ज़रूरी है, profit, सबको याद रहेगा, मतलब अभी हम agreement पढ़ेंगे, लेकिन agreement के अंदर यह सारी बाते हमारी आना चाहिए, तो अब बच्चों बताओ, definition के अंदर हम चार वर्ड पढ़ चुके हैं, पहली important word जो हमने पढ़ा था, relation, relation मतलब agreement, agreement किसका होना चाहिए, share of profit का, किसके profit, business के profit, किन के बीच में होना चाहिए, persons के बीच में होना चाहिए, और person कौन नहीं होना चाहिए, सारे बच्चे बताएं, person कौन नहीं हो जाहिए, वो 5 लोग, clear? very good, that is your definitions, एक और word, जो यहां आता है, that is very, very important, it is a conclusive evidence, मत्तब यह अगर है, तो पक्का partnership firm है, there are mutual agency, that is important, यह account की language है, mutual agency, सारे बच्चे बताएंगे, mutual agency का मतलब कोई बता सकता है, मेरेको mutual agency मतलब क्या? any person, any student, Samara? very good, or other person? Tarun, Vasanavi, Adi, विल्कुल सही बिटा, इसको आप ऐसे समझ सकते हो, एक एक छोटे से example से समझ सकते हैं इसको, example क्या है? it is very easy, ध्यान से समझेंगे, एक छोटा सा example ले रहा है हम यह आपर, बताओ, जैसे, आपके किसी से जगड़े हो गए, माल लो, आपकी किसी से जगड़े हुए, तो बताओ, जब जगड़े हुए, तो आप से लड़ने कोई नहीं आता, किस से लड़ने आता है? आपके पेरेंट से लड़ने आते हैं कि लोग? कि तुम्हारे बच्चे ने ये कर दिया, तुम्हारे ये उसने ये कर दिया, बोलो, ऐसा क्यों, जबकि बहुत हो समझावा अविलेबिल भी नहीं होते हैं, उनसे क्यों लड़ते हैं? एजेंट प्रिंसिपल रिलेशनसिप, एजेंट प्रिंसिपल रिलेशनसिप का मतलब यहाँ पर क्या है बच्चों, कि जो काम मैं कर रहा हूँ, उसके लिए मैं तो लाइबिल हुई ही, साती सात, मेरे अदर परसन, जो समय थे नहीं हुआ, भो भी उसके लिए क्या माने जा बात समझ में आईगी नहीं, भोलो, एजेंट प्रिंसिपल रिलेशनसिप को हम क्या बोलते हैं, बेटा, मीच्वल एजेंसी, मैं इसको थोड़ा सा और, इजी भी मैं समझाओ, एजेंट प्रिंसिपल रिलेशनसिप, जैसे, फॉर एक्जामपल, देखो यहाँ पर, मैं यह तीन पार्टनर है, Mr. X is a पार्टनर, Mr. Y is a पार्टनर, Mr. Z is a पार्टनर, यह तीन लोग पार्टनर है, Mr. X ने क्या किया बच्चो, गुड्स सोल्ड किया, इन मैडम को कोई गुड्स मैंचा, और गुड्स जो था बिटा, it is a defective goods, गुड्स में defect था, defective goods मैच करके, पैसा ले करके, यह भाई तो हो गया, गायब, सारे बच्चे बताओ, अब यह मैडम किस से लड़ने आएगी, आपके बिजनेस में आएगी, फर्म में आएगी, तो यह Y और Z बोल रहा है, हम तो थे ही नहीं, हमारे सामने थोड़ना goods मैचा गया है, मैं तो थ बोल देतो, बोलो, यह बोल रहा है, हम तो थे ही नहीं, उस समय दुकान में, मैं तो था ही नहीं, उस समय सावप में भाईया, जिसने मैं चाहता उस से निप्टो, अगर यह बोल दें, तो फिर बिटा बताओ, क्या partnership बाले लोग धोका दे सकते हैं की नहीं, क्या ऐसा होना तो एक्ट बोलता है, partnership के अंदर जितने भी partner है, whole are liable, भले transaction किस ने भी किया हो, किसी ने भी transaction क्यों न किया हो, चाए X ने किया हो, चाए Y ने किया हो, चाए Z ने किया हो, सारे partner liable माने जाएंगे, इस लिए एक्ट बोलता है, partners की बीच में, mutual agency होना चाहिए, mutual agency होना चाहिए मतलब एक दूसरे के लिए उतने ही liable है जितना वो खुद के लिए liable है मतलब यहाँ पर जो काम कर रहा है DRR agent यह agent मान लिया जाएगा और इन दोनों को principle मान लिया जाएगा मतलब यहाँ सा माना जाएगा कि इन दोनों ने बोला था इसलिए उसने गूट समयचा भले था या नहीं था क्या यह बात समझ में आई बच्चो बोलो तो DRR principle यह दोनों principle माने जाएंगे अगर मैं आपसे बोलूँ Y ने बेटा कोई transaction किया है तो Y is a agent and X and Z is a principle clear तो बच्चो क्या धियान रखना है mutual agency के अंदर जो बंदा work कर रहा है वो बंदा क्या माना जाएगा agent और उनके principle के आप कौन माने जाएंगे brothers partner समझ में आया जैसे मैं आपर इसको समझाओ कि mutual agency relationship in case of the form of ABC मैं आपको समझाओ पार्टनर है तीन लोग ABC जैसे यहां से बोलूँ when A does an act A ने कोई काम किया तो A कौन हो गया बेटा agent और उसके principle कौन हो गया B and C when V doesn't act, V ने कोई काम किया है तो B is a agent और A और C क्या हो जाएंगे principle C ने कोई काम किया तो A और B क्या बन जाएंगे principle बन जाएंगे क्या यह समझ में आया बोलो मतलब अगर बेटा court case होता है तो court case अकेले A पर नहीं चलेगा किस पर भी चलेगा बोलो partnership के हर काम के लिए B और C भी उतने ही B और C उतने ही liable माने जाएंगे जितना की A liable है जिसने जो काम किया है clear लेकिन केबल कौन से काम के लिए ये भी ध्यान रखेंगे सारे बच्चे केबल कौन से काम के लिए केबल partnership के काम के लिए ऐसा नहीं कि ये किसी का खून करके आगया और B और C को भी जगले मतलब जेल में डालना है नहीं क्या ये बास समझ में आई केबल कौन से ट्रांजिक्शन के लिए बोलो business ट्रांजिक्शन जो partnership में हो रहे है clear हर काम के लिए नहीं पका यहाँ एक और important बात है section 18 है इंडियन partnership act का जो बोलता है कि partners के बीच में mutual agency तो है ही साथ ही साथ firm और partner के बीच में भी mutual agency मानी जाएगी मतलब firm को हमेशा principle माना जाएगा और partner को हमेशा क्या माना जाएगा उनका agent माना जाएगा clear समझ में आया बच्चो ओके तो यहाँ पर mutual agency relationship किस किस के बीच में रहेगी partner के बीच में तो रहेगी रहेगी सारे बच्चे बताएं और किस के बीच में रहेगी firm के बीच में भी रहेगी clear हलो तो mutual agency का मत्दब सबको clear है कि नहीं अब मेरा एक question है छोटा सा बताओ किस से पूछो mutual agency related में एक question पूछन पूछना चाहता हूं कास्बी सेंग वट सर अगर business को transaction illegal हो नहीं बीटा अगर business transaction illegal है तो फिर वो business का transaction हुआ ही नहीं ना business transaction हुआ ही नहीं बिजनेस transaction क्या है बीटा जो legal है क्योंकि मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि partnership firm केबल कौन से business की बन सकती है legal business के लिए बात समझ में आई बच्चो कास्बी बिटा ओके तो धियान रखेंगे सारे बच्चे कि partnership के लिए जरूरी है business is legal की बात तो अपन पहले ही कर चुके हैं तो partner से business के लिए चले मेरा एक question है किस से पूछू बताओ mutual agency पर ही मैं question पूछ रहा हूँ कौन answer देना चाहेगा answer ठीक है बिट answer चलो आप से मैं एक छोटा सा question पूछ रहा हूँ बताना देखे an agreement between x and y x और y की वीच में agreement हुआ to share the rental income कि वो rental income को share करेंगे offer joint property on by x and y उनने एक joint property खरीदी थी दोनों के नाम से एक joint property खरीदी थी x और y के नाम से उनने बोला उनके बीच में agreement हो गया कि वो क्या करेंगे अपने profit को share करेंगे is it partnership क्या यह एक partnership है कास भी सेइंग एस अंस बेटा बताओ एस अंस का कहना से यह अराध्या बेटा आप बताएं अराध्या एस सर वेरी गुड बेटा आदी partnership है very good, very good प्रियांजली सेंग एस, very good तो बच्चो आप समझी नहीं पाएं mutual agency को it is not a partnership तरुन बेटा, it is not a partnership, यह partnership नहीं है पहली बात तो बच्चो बताओ यहाँ क्या share करने की बात चरही है, rental income clear? बताओ, यहाँ कोई business हो रहा है क्या? कोई transactions होंगे, बहुत सारे खरीदने पेंचने के कुछ? तो जब कोई काम ही नहीं हो रहा है यहाँ, खाली agreement हुआ है कि भईये, यह property हम rent पे दे रहे हैं जो income आएगी, rental income आपस में बात लेंगे, काम खतम तो बच्चो बताओ, यहाँ कोई business ही नहीं है कोई mutual agency नहीं है जब X और Y को कोई काम ही नहीं करना है जब X और Y को कोई काम नहीं करना है तो इनके बीच में क्या नहीं है? फटा-फट बोलो, mutual agency is not available और जब mutual agency नहीं है तो बताओ बिटा, यह क्या partnership कहलाएगी? partnership होने के लिए, बिटा, essential characteristic है कि mutual agency होना चाहिए मतलब एक दूसरे के वर्ग के लिए दोनों libel होना चाहिए agreement ऐसा होना चाहिए यहां बोरा, rental income बाटेंगे, काम कतम बाकी कोई agreement ही नहीं इनका that is not our partnership, समझ में आया? तो बिटा, इसलिए mutual agency को बहुत important है mutual agency होना बहुत ज़रूरी है mutual agency ही true test होता है partnership के business का, कि partnership है या नहीं है, clear? hello very good last एक और चीज़ partnership के definition में नहीं है लेकिन सारे बच्चे एक और item पढ़ेंगे last point definition का unlimited liability partners की liability unlimited होना चाहिए partners की liability कैसी होना चाहिए? unlimited होती है अब इस unlimited पर बेटा हमारे account के अंदर बहुत सारे questions भी बनेंगे इसलिए ये point समझना बहुत ज़रूरी है sir unlimited liability का मतलब unlimited liability का मतलब समझाने के लिए मैं एक example ले रहा हूँ normal आप सब सारे बच्चे मेरे को answer देना बिटा मेरे को एक car खरीदना थी इस car को खरीदने के लिए मैंने bank से loan लिया और loan लेकर के मैं car खरीद रहा हूँ bank से बुर रहा हूँ मेरी car पर मेरे को loan दे दो और bank ने मेरे को पैसे दी है मैंने उससे car खरीद ली अब मेरा question ही है सारे बच्चे बताओ जब मैं car खरीदूँगा तो मेरे नाम से car रहेगी कि bank के नाम से car रहेगी owner कौन रहेगा bank क्यों बैंक क्यों रहेगा bank पैसा दे रहे है bank पैसा दे रहे है तो bank अपने नाम से car लेगा, कब तक bank के नाम पर ये car चड़ी रहेगी, सारे बच्चे बताएं जब तक मेरी installment मैं payment नहीं कर देता, क्या ये बास सबको पता है, बोलो तो ultimately owner कौन है bank, bank ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि कल को अगर मैं payment नहीं करूँ, तो bank car ले जाएगा, और car बेंच के अपना लॉन चुका लेगा बोलो तो ultimately owner of a bank, bank इस car का owner है, इतना सबको समझ में आया अब हुआ ये मैं car चला रहा था car चलाते चलाते car जो है मैंने ठोक दी और car में क्या लग गई अब मेरा question सुनेंगे आँगे car में आग लग गई बच्चो बताओ अब मैं bank से बोलू ले जाओ car, पैसा तो मैं नहीं चुकाऊंगा तो क्या मेरे को पैसा नहीं चुकाना पड़ेगा क्यों owner bank था वो जाने, उसकी car जाने में बोलूँगा जल गई ले जाओ कि मेरे को लोन चुकाना पड़ेगा नहीं, car तो bank के नाम पर थी bank कब तक अपने नाम पर रखता है बेटा, जब तक कि आप क्या नहीं कर देते बोलो loan complete नहीं कर देते लेकिन liability are unlimited वो बोलता है ऐसा नहीं है कि car को कोई नुकसान हो गया car कोई चोरी हो गई तो तुम बोलतो तुमारी तो अच्छा है डूणो चोर तुमी नहीं, तुमारी private asset को बेंच करके आपको car का payment करना पड़ेगा बात clear है, बोलो इस liability को बोलते unlimited liability, मतलब bank की liability cable car तक ही नहीं है कि car को कुछ हो गया तो bank से बोल देंगे car गई, loan भी गया, बूल जाओ मैं नहीं दूँगा पैसा, नहीं आपको पैसा तो देना पड़ेगा भले car रहे या ना रहे समझ में आया सेम यहां पर है बेटा partnership के अंदर भी partnership के अंदर unlimited liability का मतलब क्या है, partnership के अंदर बोलते हैं जो आपकी partnership firm है, जो आपका business है अगर कल को यह business insolvent हो जाता है, bankrupt हो जाता है, code इसको bankrupt गोसित कर देता है, जो आपकी business है वो दिबालिया हो गया है मतलब, liability चुकाने के लिए firm के पास asset ना बचे, जो यह debt चुकाना इसके लिए firm के पास asset ना बचे तो इस debt का burden किसके उपर आ जाएगा इस debt का burden भी किसके उपर आ जाएगा बच्चो बो partner के उपर आ जाएगा partner को क्या करना पड़ेगा यह debt जो partnership का debt है यह उनको अपनी private property मतलब अपने घर को bench करके भी payment करना पड़ेगा क्या यह बात clear है बोलो तो ऐसा नहीं है कि firm की asset से अगर debt का payment नहीं हो पाया तो हम चुकाएंगे नहीं बिल्कुल वैसा जैसे car को bench और car को bench ने पर भी bank का loan नहीं चुक पाया तो आपको अपने घर से पैसा चुकाना पड़ेगा same यहाँ पर firm की asset को benchने पर भी अगर firm की debt का payment नहीं हो पा रहा है तो partner को अपनी asset bench करके firm का payment करना पड़ेगा चाहे वो एक partner करें चाहे वो सारे मिलके करें क्या यह बात clear है बोलो that liability is unlimited liability bank partners की liability कैसी होती है मेरे बच्चों फटाफट बोलो unlimited liability होती है clear सबको समझ में आ गया very very good तो यह थी बेटा हमारी definition से related बात है अब जरा definition देखो अब आपको definition बिलकुल clear हो गई होगी हमारे partnership की क्योंकि यह definition हमारे इस पूरे accounts के अंदर आने बाली है हर जगह यह definition account में use होगी partnership is the relation relation मतलब agreement between two or more person who have agreed to share the profit जो एक खटे हुए है profit को share करने के लिए आपा business किसी business के carried on by all or any of them acting for the all चाहे वो business किसी एक के द्वारा चलाया जा रहा हो या उन सब के द्वारा चलाया जा रहा हो clear इसको हम क्या बोलेंगे partnership तो बच्चो अब definition सबको अच्छे से समझ में आ गई की नहीं सारे बच्चे बताओ जब भी partnership का question arise हो तो आप दो बातें ढूड़ना सबसे पहली चीज देखना mutual agency mutual agency मतलब कुछ काम होना चाहिए दिखना चाहिए कि business में कुछ होगा clear है कि नहीं बोलो ऐसे ही नहीं आप दोनों मिलें मिलके बोलें आप अंदों नहीं पढ़ाई करेंगे it is a partnership सिफ नहीं क्योंकि profit share हो रही नहीं रहा तो profit share होना चाहिए clear है कि नहीं बोलो this is very important partners है पहुने के लिए ये सारी बात हैं होना जरूर यह है अब बच्चो मैं चाहता हूँ कि मैं मेरे business में 50 से जादा partner रखूँ तो क्या मैं रख सकता हूँ central government की बिटा मैं 100 से जादा चाहता हूँ 100 से जादा partnership में मैं अपने partner रखूँ तो आपको क्या बनाना पड़ीगी अगर 100 से जादा रखना चाहते हो तो company पे जाना पड़ेगा corporation पे जाना पड़ेगा ये बात सबको याद है भूलो अच्छा मैं चाहता हूँ partnership का business जो मेरे उपा liability है partnership की वो limited रहे limited रहे मतलब मतलब जितना assets हैं firm की बस उद्दा ही है मेरे घर की asset नहीं बिखना चाहिए limited liability रहे तो क्या partnership में limited liability रखी जा सकती है लेकिन company और partnership के business के बीच में एक और तरह की चीज होती है एक और तरह का business होता है जिसको बोला जाता है बिटा LLP limited liability partnership क्या बोला जाता है फटाफट बोलो limited liability partnership एक बीच का रास्ता मतलब मेरी partnership भी बन जाया और मेरे को company भी नहीं बनाना है और मैं चाहता हूँ business में 100 से जादा लोग partner रखो मैं चाहता हूँ मेरी liability limited भी हो जाया मेरे को company नहीं बनाना लेकिन मेरे को partner ship firm भी नहीं बनाना तो बीच का रास्ता act ने बताया आप एक काम करो LLP बना लो क्या बना लो बच्चो LLP तो इसका मतलब यह हुआ कि partnership firm जो होती न बिटा वो दो तरह की होती एक होती ordinary partnership ordinary partnership जो अभी हम पढ़के आये Indian partnership act 1932 के हिसाब से लेकिन एक होती LLP limited liability partnership firm limited liability partnership firm is a एक legal firm जिसके अंदर आप कितने भी partner रखो आपकी liability limited रहेगी आपको company बनाने की ज़रूरत नहीं है मतलब यह बीच का रास्ता ना company ना ordinary partnership हम बीच में एक business कर रहे हैं जिसको बोलते LLP आजकल बेटा यह जादा बन रही है बजाय की company के बास समझ में आई बोलो तो बेटा partnership firm are two types एक हो गई बेटा ordinary partnership दूसरी क्या हो गई limited liability partnership reason क्या होता है unlimited क्यों रखते हैं बताओ बेटा जब मैं कार खरीद ने गया था बैंक से और बैंक अगर बोल देता कि कार को कुछ हो गया तो नुकसान हम कार से भसू लेंगे तो फिर बैंक का नुकसान नहीं हो जाता बोलो बैसी partnership firm है partnership firm है मैंने loan लिया दो partner ने loan लेकर के पैसा घर माट दिया घरवाली को दे दिया और यहां business में नुकसान दिखा दिया तो सारे बच्चे बताओ नुकसान तो बैंक का हो जाएगा तो बैंक बिचारा क्या करेगा firm में पैसा ही नहीं कहां से लाएगा फिर बैंक का बलोन कौन चुकाएगा बास समझ में आ रही की नहीं बोलो इसलिए बेटा unlimited liability रखी गई तक outsider को कोई दिक्कत नहीं आए समझ में आया LLP क्या आया वो LLP हम समझते हैं अभी देखो LLP के बारे में पहले समझते हैं पहले था हम डिफ्रेंस देखते हैं एक ordinary partnership firm और LLP में क्या डिफ्रेंस होता है clear बोलो सबसे पहला डिफ्रेंस है बेटा law का applicability of law law कौन सा लगेगा सबसे पहला डिफ्रेंस सारे बच्चे बताओ ordinary partnership पर कौन सा law लगता है 90-30 रूप लेकिन LLP पर law लगता है बेटा LLP Act 2008 separate law बना हुआ है clear तो कौन सा एक्ट लगेगा जल्दी बताएं बेटा very good clear बेटा बताएं मेरे बच्चों जल्ली से registration मैंने कल आपको जब partnership firm पढ़ाई थी क्या partnership firm का registration कराना compulsory है अगर महरास्ट में कराते हो तो compulsory है बाकी compulsory है क्या it is optional हमने पढ़ा था it is optional लेकिन अगर बेटा आप LLP बनाते हो तो आपको registration कराना compulsory हो जाएगा clear क्योंकि LLP created by law वो law से create होगी समझ में आया ROC मतलब बेटा register of companies companies का register जहां पर registration होता है जैसे for example आप नहाटा के अंदर आए तो नहाटा के अंदर आपको registration कराना है तो मैं बोलूँगा जाके registered जो person है जो registration कर रहा हो उससे मिल लो clear है कि नहीं वैसे मेरे को company का registration कराना है company बनाना है LLP बनाना है तो फिर मेरे को एक बंदा government बोलती इस बंदे के पास जाओ इस बंदे से registration करा लो आपकी firm का registration हो जाएगा समझ में आया कि नहीं जैसे हमारे MP का registration जो है बेटा कास भी ग्वालियर में बैठता है कहां बैठता है अगर मेरे को LLP बनाना तो ग्वालियर जाना पड़ेगा लेकिन आजकल जाने की जरूरत नहीं आजकल सब ऑनलाइन हो जाता है clear रेश्टर आप company बंदा है बेटा वो LLP का भी registration कर देता है वो companies का भी registration करता है अलग अलग बंदे नहीं रखे हुऊ है ठीक है बट not a company यह company नहीं है हर एक state का ROC अलग होता है समझ में आया की नहीं है आप जिस state में जाओगे उस का ROC अलग बलेगा clear हिसाब केताब रखना पड़ता है अब हमारे state में कौन-कौन सी company चल रही है उसका हिसाब केताब रखना पड़ता है ठीक है लेकिन पूरे इंडिया का देखना है तो MCA की site पे जाके देख सकते है जो MCA की sites है वहाँ पर जाएंगे वहाँ पर हमको सारी चीज़े मिल जाएंगे ministry of corporate affairs की जो site से बिटा ministry की site से उस पर जाएंगे तो सारी company की detail मिल जाएंगे इंडिया में जो इतनी हैं सब एक साथ मिल जाएंगे but register particular states से related होता है clear तो बताएं बच्चों कमपल सरी कब हो गया जली से बताएंगे कमपल सरी कब हो किसका registration कराना कमपल सरी हो गया इसका नहीं creation याद करो मैंने बोला था partnership firm को create करने के लिए खारी agreement की ज़रूद है दो लोग मिले मिलकर के agreement किया profit मांटेंगे partnership हो गई clear लेकिन यहाँ LLP का creation law से होगा मतलब जब तक ROC आपका registration नहीं करेगा तब तक आप LLP नहीं बना सकते clear तो it is created by law यह law से create होती जबकि यह create होती agreement से separate legal entity separate legal entity body corporate क्या partnership firm जो है separate legal entity है legal entity का मतलब समझ नहीं आपन legal entity मतलब बिटा जैसे for example मालो मैं partnership firm बनाई नाम रखा XY partnership firm clear bank के पास गया bank से loan लिया 5 लाग का किस नाम से XY partnership firm के नाम से और हम दो दोने पैसा लिया और भाग गया manager जो आएगा क्या वो firm से पैसा मांगेगा या हमने profit कमाया चलो profit कमाया तो profit बताओ profit का tax किसको देना पड़ेगा firm को देना पड़ेगा कि partner को देना पड़ेगा इंकम टेक्स की रेट पड़ी हमने पैसा टेक्स नहीं भरा इंकम टेक्स की रेट पड़ी तो इंकम टेक्स बाले आएंगे firm की building के सामने खड़े होंगे वो लेंगे हमारा Youngpex का tax लाओ firm자 swing ऊपर से पैसे की बारिस करीगी उनकी ऊपर फैसे की बारिस हो जाएगी वो tax मैक से जाएंगे ऐसा कुछ होगा टेक्स किसको देना पड़ेगा पार्टनर को देना पड़ेगा कि नहीं雇ड कर सब कुछ पार्टनर ही जिम्मेदार माने जाएंगे firm का existence ही नहीं है legal काम को ने के ऐसा तो नहीं हो सकता कि चलो हमने tax नहीं भढ़ा court case हो गया पुलिस आई, बिल्डिंग उठा के ले गई पुले 5 साल की जगा, हनवान जी जैसा बिल्डिंग में जमा कर दी, बिल्डिंग को पुलिस थाने में डाल दी आ पार्टनर बाहर घुम रहे है, ऐसा कुछ होगा सजा किसको होगी? बोलो पार्टनर पार्टनर जो होतने हैं बेटा वो इलीगल ही माने जाते हैं हर चीज के लिए फर्म का कोई लीगल एक्जिस्टेंस नहीं होता लेकिन LLP के केस में LLP के केस में Tax X किस के नाम से जाएगा, बताओ बेटा, Tax बगेरा सब किस के नाम से जाएगा फर्म के नाम से जाएगा LLP के नाम से जाएगा ध्यान रखना, कंपनी की बात नहीं कर रहो हूं LLP की बात कर रहो, कंपनी तो हमारा थर्ड पार्ट है हम अलग से पढ़ेंगे, समझ में आया है, बोलो LLP, सारे बच्चे बताओ यहाँ, अब यहाँ अकाउंट बाली बात करते हैं Income Tax Paid It is a Business Expenditure या It is a Personal Expenditure यहाँ, यहाँ पर Partnership Form है, Income Tax Paid Is a Business Expenditure It is a Personal Expenditure Personal Expenditure It is not a Business Expenditure इसलिए याद करो, आपको Soul Proprietorship Business में Income Tax को बोलते थे Drawing, याद आया और इसको माइनस कर देते थे करते थे कि नहीं क्या Income Tax को कभी P&L में डाला, Profit and Loss अकाउंट में डाला नहीं डाला, क्यों? क्योंकि Soul Proprietorship Business में भी Business जो होता है वो Legal Entity नहीं रखता समझ में आया बच्चो, बोलो Partnership भी Legal Entity नहीं रखती इसलिए Income Tax के Expenses Drawing माने जाएंगे लेकिन LLP LLP के अंदर सारे बच्चे बताओ LLP is a Legal Entity तो LLP के अंदर Income Tax Drawing मानोगे कि Business Expenses मानोगे जल्दी जल्दी बताएं बच्चो Business Expenses मानेंगे तो बताओ कहां जाएगा ये Drawing Capital में से Minus होगा या P&L में डालना पड़ेगा Profit and Loss में जाएगा Clear Very good बच्चो Legal Entity का मतलब ये है Legal Entity मतलब अगर Case बगेरा होते हैं कुछ भी होते हैं तो firm के उपर ना होके partner के उपर होगे और यहां LLP के उपर ही चलेगा सब कुछ Clear Hello Next आता बच्चो Perpetual Succession अब सारे बच्चे सोच रहोंगे Perpetual Succession क्या है Perpetual Succession मतलब बच्चो कि जैसे मैं और मेरा दोस्त दोनों partner थे एक की death हो गई partnership बची की की खतम हो जाएगी अरे अरे एक की death हो गई दो partner थे एक तो नहीं भटी गया क्या मैं अकिला बंदा partnership कर सकता हूँ Partnership खतम Clear? बोलो तो यहां partnership का Perpetual Succession नहीं होता मतलब partnership में partner का अगर कुछ भी change होगा तो पुरानी partnership खतम हो जाएगी Clear? लेकिन LLP के case में सारे partner की death हो जाए तो भी LLP खतम नहीं होगी समर जाएं तो भी LLP खतम नहीं होगी It is a perpetual success तो समर जाएंगे फिर partner से तभी खतम हो सकती है जहां से वो create होई थी बताओ create law से होई थी की नहीं? बोलो तो end भी law से होगी और यहां create agreement से होई थी अब जिससे agreement हुआ था वहीं नहीं रहा तो agreement खतम हो गया की नहीं? बोलो तो यहां partnership खतम ध्यान दखना जो चीज जहां से बनती है वहीं से खतम होती है clear इसको बोलते perpetual succession perpetual succession मतलब जब तक law खतम नहीं करेगा तब तक partnership LLP खतम नहीं होगी लेकिन यहां partner की death हुई partnership भी खतम clear बच्चो differences देखना मैं आपको यह PDF बेज दूँगा चेंता मत करो next number आ partner बताओ number आ partner 50 लेकिन LLP के अंदर minimum 2 maximum unlimited जित्ते रखना उतने रख लो है partnership बज़ेदार की नहीं LLP कोई भिक्कत नहीं है दूसरी बात यहां liability कैसी है सारे बच्चे बताओ यहां liability कैसी थी unlimited मतलब आपकी private assets से भी पैसा बुलाया जा सकता बट यहां पर liability capital तक सीमित रहेगी जितने आपने capital लगाई बस बोई डूबेगी उससे ज्यादा नहीं डूबेगा अधा private assets आपकी sellout नहीं करा सकते किसके अंदर फटाबट बोलो LLP के अंदर यहां agent principal relationship firm और partner के बीच में होता है और partner partner के बीच में भी होता है लेकिन यहां agent principal relationship partner partner के बीच में नहीं होगा यहां mutual agency का relationship cable किसके बीच में होगा फटा फट बोलो firm और partner के बीच में लेकिन दोनों partner आपस में एक दूसरे के लिए mutual agency नहीं रखेंगे clear यहां जो भी case यहां क्योंकि बेटा यहां जो भी case होगा वो सीरा LLP पे होगा यहां partner पे करने की ज़रुत नहीं होगा अपने आप ही agreement हो जाएंगे clear है की नहीं बोलो hello LLP केस हुआ मत्तब सारे partner पे अपने आप ही हो गया की नहीं यहां दिक्कत ही नहीं क्योंकि legal entity है clear बच्चो कौन सा बच्चा legal entity legal entity legal entity मतलब आपका जो business है legal entity माना जाएगा की नहीं मतलब आप कोई legal ही कोई काम करते हो तो आपके ऊपर liability आएगी की नहीं आएगी उसकी बात चर रही है clear hello example से समझना देखो जैसे मैं आप से बोले हो example से समझना देखो यह मेरी partnership firm दो partner ने मिल करके partnership firm बनाई clear hello capital लगाया पैसा लगया अब हुआ यहाँ पर मालो इस partnership firm ने किसी को goods बेचा और उसको defective goods बेच दिया बताओ सामने वाले का नुकसान हुआ की ने तो वो third party जो है जो third party है आपकी वो case किसके उपर करेगी that is important बताओ वो third party case किसके उपर करेगी यह third party बेटा firm के उपर भी कर सकती है कोई दिक्कत नहीं third party बेटा partner के उपर भी कर सकती यह और भी दो partner है इनके उपर भी case कर सकती कोई दिक्कत नहीं है इसको लेकिन अगर इस third party ने धोका दे दिया for example मैंने इस third partner से firm ने इसको loan दिया और यह loan नहीं चुका रहा है और अब मेरों को case करना है तो मैं firm के नाम से नहीं कर सकता क्योंकि firm की कोई legal entity नहीं है बताओ case किसको करना पड़ेगा सारे बच्चे बताओ partner को नहीं दोनों मिलके करें चाहिए एक करके आजाए कोई दिक्कत नहीं समझ में आया इसको बोलते legal entity legal entity मतलब जो जिसका नाम से बिटा legally काम किया जा सकता है clear चल तो ये था बिटा हमारा आज का lecture सारे बच्चे बताएं इतना सबको clear हुआ any doubt बिलकुल बिटा difference वाला चार्ट में आपको pdf कर रहा हूँ आपके group पर डाल रहा हूँ आपके mobile पर भेज रहा हूँ आप आराम से उसको देख कर पढ़ें clear ये hand return road तो मैं आपको भेजी रहा हूँ इसमें कोई problem नहीं बेटा आपके notes आजाएंगे आपके पास अभी ठीक है आपको photo लेने की ज़रुवत नहीं है मैं आपको भेज रहा हूँ आपको app को start करना हूँ उसी में BS के lecture मिलेंगे उसी में आपको eco मिलेगा उसी में maths मिल जाएगा उसी में सब कुछ मिलेगा ठीक है तो चिंता कनने की ज़रुद में जी बिटा कासिस जी बिटा बिल्कुल similarity नहीं है तोनों ही अलग लगें एक legal entity है एक legal entity ही नहीं दोनों में फर्क है बिटा बीच का तरीका है मैंने बुला थोड़ा सा बड़ा देखो पार्टनर्सिप देखो सोल प्रोपेटर थोड़ा सा बड़ा है उससे बड़ा partnership है सबसे बड़ी company company और partnership के बीच की एक entity जिसका नाम क्या रख दिया LLP ठीक है आपके पास कौन सी है बिटा इस्कूल में जनरली TS चलती है आपके आप TS ग्रेवाल से पढ़ सकते हैं TS ग्रेवाल के caution solve आप फर्स्ट वालूम पहला वालूम उसमें पहला चेप्टर NPO होगा सेकेंड चेप्टर बेटा आपका fundamental पार्टनरसिप होगा ऐस सच तो नहीं होते है company जो third book है केवल वो change होती है third book जो है ना वो बात अतलब पुरानी third book के लिए नई book की जरूद पड़ेगी first or second तो लगबग same रहे हाँ वो third book में change हो जाते है third वाली book जो है वाकि first or second same रहेंगी first or second same रहेंगी first or second volume आप यूज़ कर सकते हो पुराना वाला कोई दिकर ने ठीक है hello okay बच्चो तो मिलते हैं कल bye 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 बच्चो bye bye बच्चो bye बच्चो